जैसे हम इस डिबेट को ही क्लोज कर देते हैं यहाँ पर एक एम्पेरिकल एविडेंस दिखा करके। जैसे आपको डाउट है कि वेदों के वो अर्थ गलत है जहाँ पर ऐसा बोल दिया गया कि स्त्रियों को भी वेद पढ़ने के अधिकार हैं, पर क्या हो यदि मैं आपको एक आर्कियोलॉजिकल एविडेंस दिखाऊं जहां पर हमें एक तांबे की प्लेट पर, या धातु का नाम मुझे याद नहीं है, वो उसकी डेटिंग है हंड्रेड बीसी, जिस पर एक महिला हवन करवा रही है, वो पुरोहित है और विवाह चल रहा है, विवाह की सेरेमनी है। तो अर्थ तो बदले जा सकते हैं, पर क्या आर्कियोलॉजिकल एविडेंस भी जाके टाइम ट्रेवल करके पास्ट में फेक बनाया जा सकता है? न, मैं, न, मैं न कि।
हाँ, बनाया जा सकता है, बिल्कुल बनाया जा सकता है। मैं बताता हूँ ना कैसे बनाया जा सकता है। टाइम मशीन में पीछे जाकर नहीं बनाया जा सकता, लेकिन एआई की मदद से ज़रूर बनाया जा सकता है। ये बंदा Hyper Quest के पॉडकास्ट में गया था और वहाँ पे क्लेम्स पे क्लेम्स ठोके जा रहा था, ठोके जा रहा था। इसका ये कहना था कि वैदिक कल्चर में जो औरतें हैं उनको बहुत ज़्यादा राइट्स था, उनको पुरोहित बनने का राइट्स था, हवन करने का राइट्स था। तो ये एक क्लेम ठोकता है कि इसको कोई आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिल गया है कुछ हंड्रेड बीसी से पुराना, जिसमें एक लेडी हैं वो पुरोहित बनकर हवन करा के शादी करा रही हैं, इसका ये कहना था। और इसने कुछ दिखाया फ़ोटो जिसमें कुछ आकृति बनी हुई थी। तो इसको मैं खोजना, मतलब मैं जब देखा तो पहले तो मेरे दिमाग में ये आया कि ये कैसे हो सकता है। हम लोग यहाँ पर बिफोर क्राइस्ट एरा में एविडेंस ढूंढ ढूंढ के मतलब थक गए कि वैदिक कल्चर का कुछ मिल जाए, लेकिन मिलता नहीं। ये बंदा ला के दिखा रहा है वैदिक कल्चर का एविडेंस। तो मैंने बहुत ज़्यादा खोजा इस चीज़ को, ये जो दिखा रहा था इस सील को, लेकिन मुझे तो नहीं मिला बिल्कुल। तो एट द एंड मैंने हेल्प ली जो कि गूगल लेंस की, जो कि कई लोगों के फ़ोन में होगा गूगल लेंस, वो भी सर्च कर सकते हैं इस फ़ोटो को लेके। तो वहाँ पे मुझे कुछ मिला और जो मतलब देख के मुझे इतनी हंसी आई इन लोगों पर। मुझे एक्चुअली में ये मिला, एक ट्विटर अकाउंट है जेम ऑफ इंडोलॉजी, ये हिंदू मैरिज का जो भी है, ये, ये जो फ़ोटो है यहीं से इस बंदे ने उठाई थी और दिखा रहा था अपने पॉडकास्ट में। जैसा कि नीचे वाला जो एरिया है उसने वो दिखाया था कि वहाँ पर कुछ औरतें हैं और शादी करवा रही हैं, तो वहाँ का इसने पूरा ऐसे दिखाया था इतना क्रॉप करके, ताकि उसके जो ऑडियंस है वो देखे और मतलब बोले कि अरे बाप रे क्या दिखा दिया, क्या एक्सपोज कर दिया, मतलब तबाही मचा दिया भाई। जैसा कि ये अकाउंट है ट्विटर का, ये पूरा शेयर कर रहा है। तो एक चीज़ <laughs> हमने ये देखी कि इसने जो यहाँ पे नीचे है इसने लिखा है कि originally found and modified and enhanced using A I P S. देखिए इन बंदों का जो एविडेंसेस होते हैं कहाँ से उठाते हैं, ना फैक्ट चेकिंग करते हैं ना कुछ करते हैं, बस मुंह खोलते हैं, शब्द गपोड़ते हैं और व्हाट्सएप छाप, विकीपीडिया छाप हो गया, रेडिट हो गया, और कौन सा ऐप होता है, क्यूरा हो गया, गया जो भी हो गया, तो वहाँ से ये उठाते हैं एविडेंसेस। देख लीजिए इनका लेवल देखिए। और ये डिबेट पे बुलाएंगे, ये करेंगे डिबेट।
और मतलब एक लेडी ने पूछा तो देखिए नीचे ये लिख रहा है it must be smuggled, this is the only picture available on internet. <laughs> देख लो, ये एविडेंस है इनका, यही एक पिक्चर अवेलेबल है इंटरनेट पे, ये मिला है इनको हंड्रेड बीसी से पहले वैदिक कल्चर का। तो अब मतलब इन लोग को मैं जोकर ना बोलूँ तो क्या बोलूँ? इनका इनका लेवल है डिबेट करने का, ये करेंगे डिबेट जहाँ से मतलब दिखा रहे हैं कुछ भी अपनी ऑडियंस को पागल बना रहे हैं आर्कियोलॉजी के नाम पे। मतलब शर्म आनी चाहिए इन लोगों को। फेक चीज़ें दिखा रही हैं, फेक चीज़ें दिखा दिखा के उस इंसान के सामने ये डालते हैं। देखिए एक लिंक इसने दी थी, वहाँ पे भी अगर हम लोगों ने क्लिक किया तो ये क्या मिला, ये लिख के आ रहा है finally curve turtle shell Vedic marriage India second century BC. अब इसके नीचे देखिए क्या लिखा है, एक बंदा जो है वो comment कर रहा है, उसको ये फ़ोटो भी ए आई, क्या बोलते हैं, ए आई वाली ट्विटर से मिली है। बताइए, ट्विटर यूनिवर्सिटी, ये इनका आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है। तो देख लीजिए, जब भी आपको कोई चीज़ दिखाए कि मुझे ये मिला है, क्लेम ठोके कि मुझे ये चीज़ मिली है, प्लीज़ उसका फैक्ट चेकिंग करिए, अच्छे से एकदम करिए। जिस टाइम अर्पित एक्सप्लेन्स गए थे पॉडकास्ट में hyper quest के, तो वहाँ पे इन्होंने यही सवाल दागा था, ये दिखाकर कि देखो हमें इतना पुराना ही चीज़ मिल गया है। तो मैं हमेशा ही अपने लोगों को बोलूँगा कि सतर्क रहें, खासकर आर्कियोलॉजी को लेके। जब भी कोई चीज़ दिखाए बिना फैक्ट चेकिंग के ना माने उसको, खुद से रिसर्च करें, फैक्ट चेकिंग करें। अगर नहीं आ, आ रहा है तो आप उनसे पूछिए जो इस पर काम करते हैं, जो ऐसी वीडियोस बनाते हैं, तो तभी इसको मानिए, ऐसे किसी को मत मानिए। ये लोग तो ऐसे फेंकते रहेंगे, फेंकते रहेंगे, फेंकते रहेंगे, जल्दी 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 फेंकते रहेंगे, कोई फैक्ट चेकिंग नहीं करता। जैसे बाबा ढाबा करते हैं, बोलते रहते हैं, बोलते रहते हैं, वहाँ पे कोई काउंटर क्वेश्चन करने वाला होता नहीं है। कॉन्फिडेंटली इतना बोलेंगे तो लोगों को सच लगने लगता है। जो जितना कॉन्फिडेंटली बोल रहा है तो ज़रूरी नहीं है कि वो सच या सही बोल रहा हो। तो thank you for watching this video, और इस वीडियो को शेयर करें अवेयरनेस के लिए।